आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ Question केता है Who will spend more electrical energy 500W TV set in 30 minutes या 600W हीटर इन 20 minutes ठीक है तो simple है electrical energy निकाल लेते TV set के लिए और फिर पाड़ में हीटर के लिए निकाल लेते और compare कर लेते तो देखो TV set के लिए मेरे को क्ये दिये है पावर दिये 500W और मेरे को टाइम ये 30 minutes इसको मैं किस में convert कर देता हूँ इसको मैं second में convert कर देता हूँ second में नहीं hour में convert कर देते हैं तो 30 upon 60 क्योंकि 1 hour कितना लेता है 60 minutes तो ये कितना आ जाएगा 30 minutes मतलो half hour in shot है ना simply आप energy कैसे निकालूँगा आपने को बता है power क्या रहता है work done per unit time work क्या रहता है simply energy energy upon time तो energy है मेरी वो क्या लिख सकता हो इदर से power into time energy इस case में क्या electrical energy तो power कितना है मेरा 500 time कितना है मेरा 1 by 2 तो जो मेरे energy है वो कितना जाएगे 250 250 watt hour ठीक है ये unit रही ये tv set के लिए अब heater के लिए निकालता हो sim case में simply सिधा formula यूज कर रहा हूँ energy equal to power into time 600 watt time कितना है 20 minutes तो power कितना है 600 watt time कितना है 20 minutes minute को किस में convert करेंगे hour में कैसे करेंगे 60 से revive करेंगे 20 upon 60 ठीक तो जाएगा वंजा ठीजा तो ये आ जाएगा energy आ जाएगी 200 watt hour तो ये heater के लिए और ये tv set के लिए आप compare कर लो clearly tv set के लिए जादा ही electrical energy आई है तो it will spend more electrical energy तो answer क्या होगे अपना tv set ठीक है तो ये answer होगे tv set will spend more electrical energy than heater classics to 12 से लेके need IIT means और advance के लेवल तक 10 million से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करे doubt net आप ये whatsapp कीजे अपने doubts 8400 400 400 पर